नमस्कार दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों, आप लोगों ने कमेंट बॉक्स में जो भी सवाल पूछा था उन सभी सवालों के जवाब आपको इस वीडियो के अंदर देने वाला हूं। तो आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर लीजिएगा। तो आइए देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और सभी सवालों के जवाब जानते हैं। दोस्तों, कमेंट बॉक्स के अंदर पहला सवाल पूछा गया था कि सर अगर 15 से 20 नंबर का क्वेश्चन है तो उसका आंसर कितने पेज में लिखें। दोस्तों देखिए, आपका क्वेश्चन चाहे 10 नंबर का हो, चाहे 15 नंबर का हो, चाहे 20 नंबर का हो, उससे कोई मतलब नहीं होता है। आपको क्या करना है, परीक्षा में आपको नंबर नहीं देखना है, आपको परीक्षा में निर्देश देखना है। जैसे मान लीजिए कि आपका 15 से 20 नंबर का क्वेश्चन है और ये लॉन्ग क्वेश्चन है और लॉन्ग क्वेश्चन है और इसके अंदर निर्देश दिया गया है कि इसका आंसर जो है आपको 500 शब्दों में लिखना है। तो इस कंडीशन में दोस्तों आप क्या करेंगे, इसका आंसर आप साढ़े तीन पेज से लेकर के चार पेज के बीच में लिखेंगे, क्योंकि आपको जो है कि 500 शब्दों में लिखना है। तो जब आप साढ़े तीन पेज से लेकर के चार पेज में लिखेंगे तब जाके आपका 500 शब्द होगा और आपको 15 से 20 नंबर मिलेगा। तो परीक्षा में दोस्तों आपको नंबर नहीं देखना है, आपको निर्देश देखना है, निर्देश को पढ़ना है कि निर्देश क्या दिया गया है, जितने शब्दों का निर्देश दिया गया है उतने शब्दों में आपको लिखना है। बस आपको यह ध्यान रखना है कि 500 शब्द का दिया है कि 300 शब्द का दिया है। मान लीजिए कि अगर परीक्षा के अंदर 300 शब्द का निर्देश दिया गया है तो उस कंडीशन में दोस्तों आप ढाई पेज से तीन पेज के बीच में लिखेंगे, और अगर आपका 500 शब्द का निर्देश दिया गया है तो उस कंडीशन में दोस्तों आप उसका आंसर जो है कि साढ़े तीन पेज से लेकर के चार पेज के बीच में लिखेंगे। अब दोस्तों दूसरा कमेंट किया गया था कि सर परीक्षा में किस पेन से लिखें। दोस्तों देखिए, आप परीक्षा में किसी भी पेन से लिख सकते हैं, लेकिन आपको एक बात याद रखना है कि परीक्षा में आप ऐसे पेन का यूज बिल्कुल भी मत कीजिएगा जिस पेन से लिखने पे जो पेन का स्याही है दूसरे पेज पे उतर जाता हो। जैसे बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि जेल पेन का यूज करते हैं, पायलट पेन का यूज करते हैं, या फिर ऐसे पेन का यूज करते हैं जिस पेन से लिखने पे पेज के दूसरे साइड में पेन का स्याही उतर जाता है। तो इससे क्या होता है कि जो स्याही होता है दूसरे साइड पर जब उतरता है तो दूसरे साइड के जो अक्षर होते हैं उसको भी खराब कर देता है। तो परीक्षा में आप किसी भी पेन का यूज कर सकते हैं, लेकिन आपको ऐसे पेन का यूज नहीं करना है जिसका स्याही दूसरे साइड भी उतर जाता हो। और आपको न तो ज़्यादा भारी पेन लेना है, न तो ज़्यादा हल्का पेन लेना है, और न ही आपको मोटा पेन लेना है। आपको सिंपल जो है कि साधारण पेन लेना है, जिस पेन से आप लिखते हैं, जिससे आपको लिखने में अच्छा हो, जिससे आपका हाथ दर्द ना करे। अब दोस्तों तीसरा कमेंट आया था कि सर 30 पेज या 32 पेज लिखना जरूरी होता है क्या। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि परीक्षा में 30 पेज या 32 पेज लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपका क्वेश्चन जितने पेज में होता है आप उतने पेज में लिखिए, अधिक पेज में लिखने के चक्कर में मत पड़िए। दोस्तों परीक्षा में बहुत सारे स्टूडेंट के मन में गलतफहमी रहता है कि जब तक मैं 30 पेज या 32 पेज नहीं लिखूंगा तब तक मेरे को नंबर नहीं मिलेगा। दोस्तों ये बिल्कुल गलत बात है।
मान लीजिए कि आपको परीक्षा में टोटल चौदह क्वेश्चन करने हैं और आपने टोटल चौदह क्वेश्चन जो है कि अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करके लिख दिया और आपका टोटल बीस पेज में हो गया, तो आपको दोस्तों तीस पेज या बत्तीस पेज में लिखने की क्या जरूरत है, आपको बीस पेज में ही उतना नंबर मिल जाएगा जितना नंबर आपको मिलना होगा। तो आपको दोस्तों तीस पेज या बत्तीस पेज के चक्कर में नहीं पड़ना है, आपको बस सभी क्वेश्चन को अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करते हुए लिखना है। आपका जितने पेज में आए उतने पेज में आना चाहिए। उसके बाद से दोस्तों आपका चौथा कमेंट आया था कि सर अगर किसी प्रश्न का उत्तर याद न आए तो क्या उसके जगह पर हम किसी दूसरे प्रश्न का उत्तर लिख सकते हैं। दोस्तों परीक्षा में आप ऐसा बिल्कुल भी मत कीजिएगा। अगर आपको किसी प्रश्न का उत्तर याद नहीं आता है तो या तो आप उस प्रश्न को बना बना के लिखिए या फिर आप उसे मिलता जुलता उसका उत्तर लिखिए। लेकिन अगर आपको प्रश्न का उत्तर याद नहीं आता है तो आप क्या करेंगे, उसके जगह पर किसी दूसरे प्रश्न का उत्तर नहीं लिखेंगे, वरना अगर गलती से भी एग्जामिनर की नज़र आपके क्वेश्चन पर पड़ गई तो आपका पूरा नंबर जो है काट लेगा। तो दोस्तों अगर आपको किसी प्रश्न का उत्तर याद नहीं आता है या फिर आपको प्रश्न समझ में नहीं आता है तो आप या तो उस क्वेश्चन का आंसर बना बना के लिखिए या फिर आप जो है कि उससे मिलता जुलता कोई दूसरे क्वेश्चन का आंसर है तो उसको लिख डालिए। लेकिन अगर आपको नहीं आता है तो उस कंडीशन में जो है कि आप किसी दूसरे क्वेश्चन का आंसर नहीं लिखेंगे, इस बात को याद रखिएगा। अगर आपको प्रश्न का उत्तर लिखने नहीं आता है या आपको प्रश्न समझ में नहीं आता है तो इसके ऊपर मैंने विधिवत वीडियो बनाया हुआ है एक्सप्लेन करके, आप उस वीडियो को देखिए, आपको समझ में आ जाएगा कि अगर आपको कोई प्रश्न समझ में नहीं आता है या फिर आपको किसी प्रश्न का उत्तर याद नहीं आता है तो उस कंडीशन में आप उस प्रश्न का उत्तर कैसे लिखेंगे, इसके ऊपर मैंने विधिवत वीडियो बनाया हुआ है, आप उसको देखिए और समझिए। उसके बाद से दोस्तों आपका अगला कमेंट आया था, पांचवा कमेंट आया था कि सर परीक्षा में ज़्यादा नंबर कैसे लाएं। दोस्तों देखिए, अगर आप परीक्षा में ज़्यादा नंबर लाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको तीन चार काम करना होगा। सबसे पहले तो आपको सभी क्वेश्चन करने होंगे, आपको एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ना होगा। दूसरा काम करना होगा, आपको अच्छे तरीके से राइटिंग में लिखना होगा, अपनी लिखावट को थोड़ा अच्छे तरीके से लिखना होगा। उसके बाद से दोस्तों आपको परीक्षा में काट पीट ज़्यादा नहीं करना होगा, साफ सुथरे तरीके से लिखना होगा। उसके बाद दोस्तों परीक्षा में जो गलती करते हैं बहुत सारे लोग, आपको तीर नहीं बनाना है, आपको स्टार नहीं बनाना है, आपको शब्दों के बीच की दूरी जो है कि उचित रखना है। ये सारी चीज़ें अगर आप करेंगे तो आपको ज़्यादा नंबर मिलेंगे। तो दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर मैंने आपके सभी सवालों के जवाब दे दिए। अगर आपके कोई और भी सवाल रह गए होंगे तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you दोस्तों।